की धकतर आज का वीडियो है कि कतर में हम एक्सवैटर ऑपरीटर का लाइसेंस कैसे बनवा सकते हैं और इसके लिए क्या डोकमेंट्स चाहिए और कितना फिय लगेगा इसकी पूरी डिडिल्स आपको इस वीडियो में मिलेगाई कि आपको कितना पेमेंट्टे लगेगा आपको फीक कितना लगेगा got his cool लेना पड़े कानल लेना पड़ेगा आपका बीज्या कौन से केटिगरी का होना चाहिए क्या कमपनी से कोईय क्वेंट में से लेना पड़ेगा इस इसके बारे में पूरे इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि कौन-कौन एक्सवेटर ओपरेटर का लाइसेंस और कैसे ले सकता है तो चलिए शुरू करता हूं बताना कि आप अगर इंडिया पाकिस्तान पंगलादेश कहीं से आ रहे या कतर में आप रह रहे तो आपको किसी भी केटेगरी का बीजा हो इसका कोई वह नहीं है रूल सन्य उनिय कि आपको ये कैटेगरी का बीजा होना चाहिए आप कहीं सभी आयो कोई भी बीजा होना चाहिए मुšकिल नहीं है आप एक्सवेटर ओपरेटर का लाइसेंस बना सकते है अब सकेंड बात यह है कि आपको क्या कंपनी का ड सब पचास उर्पे जो आपको 30 दिन के लिए स्कूल लेना पड़ेगा आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी तब जाके लाइसेंस आपका बनेगा और हां इसका हाफ कोस भी है जिसका प्राइस है 2850 यानि 2850 उर्पे तो आपको मैं बता दू कि यह सिर्फ स्कूल का फीस है फुल कोर्स का और हाफ कोर्स का इसके लिए आपको कोई डोकमेंट्स का रिक्वाइर्मेंट है नहीं है ना ही कोई पीजा आपका इस केटेगरी का होना चाहिए और ना ही कोई आपको कोई कंपनी से डोकमेंट्स लेना पड़ेगा और दूसरी बात आपको ज 213 रुपए एक्टरा वान के चलिए यह तो सिर्फ कर और उनका पड़ेहाब लाइसन का आपको फोल कोर्स का और हाफ कोर्स का इसके इसके अलावा आपको और कुछ नहीं अप लाइसे अराम से इस जो लेकर के अपना टाइम लेकर regeneration करके ले रहेंगे आप वीडियो को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने प्रेंट्स को भी सेयर करें थैंक यूद्यू